हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। आज के सेशन में हम Negative Work के concept को डिस्कस करेंगे। अभी तक तो time and work में हमें Negative Work के concept की ज़रूरत नहीं पड़ी है, बट पाइप्स एंड सिस्टम में ज़रूरत पड़ेगी। साथ ही साथ Negative Work में कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग और अच्छे से सवाल ही बनते हैं, तो चलिए उन पर डिस्कशन स्टार्ट करते हैं और फिर देखते हैं कैसे कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं। Let us से कि ए और बी हैं हमारे। ए किसी काम को 20 दिनों में कर सकता है, बी उसी काम को 30 दिनों में कर सकता है। और अगर ऐसा है तो हम कैसे अप्रोच करते हैं, हम एलसीएम ले लेते हैं 20 और 30 का, 60 आ जाता है, यानी कि ए एक दिन में 3 यूनिट काम कर रहा है और बी एक दिन में 2 यूनिट काम कर रहा है, यानी कि हमें एफिशिएंसी ए और बी की यहाँ से मिल जाती है। हमने Work एज्यूम कर लिया जो कि एलसीएम है, जितने दिनों में वो काम कंप्लीट कर रहे हैं, और यहाँ से हमें एफिशिएंसी ए और बी की मिल जा रही है। अब लेट अस से हमने एक नया कैरेक्टर इंट्रोड्यूस किया सी, जो कि इतना ही Work 24 दिनों में डिस्ट्रॉय कर देता है, ख़त्म कर देता है। अब क्योंकि ये Negative Work कर रहा है इसलिए हमने एक माइनस साइन लगा दिया इससे पहले, ताकि हमें आइडिया रहे कि ये Negative Work कर रहा है तो इसका एफिशिएंसी निगेटिव में होगा, क्योंकि ये काम को डिस्ट्रॉय करेगा, ख़त्म करेगा, इजंट it so. ठीक है, तो अब अगर हम इन तीनों को लेते हैं तो एलसीएम हमारा क्या आ जाएगा, एलसीएम की वैल्यू क्या आ जाएगी, एलसीएम हो जाएगा 120, 120, और यहाँ से हमें एफिशिएंसी मिल जाएगी। ए की एफिशिएंसी 20 छक्का 120, यानी कि ए की एफिशिएंसी 6 आ गई, बी की एफिशिएंसी 4 आ गई और सी की एफिशिएंसी आ गई हमारी 5, लेकिन ये निगेटिव में आएगी माइनस पाँच, क्योंकि ये डिस्ट्रॉय कर रहा है। अब अगर तीनों साथ में काम करेंगे तो नेट में हमें एक दिन में कितना Work होगा, six plus four minus five, यानी कि 5 यूनिट। ए और बी मिलकर तो 10 यूनिट काम करते हैं, लेकिन सी 5 यूनिट काम को खत्म कर दे रहा है, तो नेट में 5 यूनिट काम हो रहा है, यानी कि टाइम कितना लगेगा इनको। टोटल Work है 120 और टोटल एक दिन में काम हो रहा है 5 यूनिट, यानी कि 24 डेज में Work कंप्लीट हो पाएगा। क्लियर है? ठीक है। एक तरह से जैसे सफाई वाला है, सफाई वाला पॉजिटिव Work करता है, सफाई करता है, क्लीनिंग करता है, और हम कचरा क्रिएट करते हैं, कभी आर द कचरा क्रिएटर्स, यानी कि Negative Work करते हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन लेते हैं आज का और शुरू करते हैं इसको। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है A and B can put all the bricks in a wall in 15 hours and 20 hours respectively. C can remove all the bricks in 30 hours alone. If they work together, in how many hours all the bricks can be put such that the wall is completed? A और B एक दीवार में सभी ईंटें क्रमशः 15 और 20 घंटे में लगाते हैं, जबकि C अकेले 30 घंटों में सारी ईंटें हटा सकता है, यानी कि C यहाँ पे Negative Work कर रहा है। A 15 घंटे में कंप्लीट कर सकता है, B 20 घंटे में कंप्लीट कर सकता है, जबकि C जो कि Negative Work कर रहा है वो 30 घंटे में सारा काम खत्म कर सकता है। 15 20 30 का एलसीएम हो गया 60, यानी कि ए की एफिशिएंसी आ गई 4, बी की आ गई 3 और सी की आ गई माइनस का 2, माइनस टू। क्वेश्चन कह रहा है कि तो अगर वो एक साथ काम करेंगे तो कितने घंटे में हम Work कंप्लीट कर लेंगे। नेट Work कितना आ जाएगा, 4 प्लस 3 माइनस 2, 7 माइनस 2, यानी कि 5 यूनिट।
और टोटल वर्क करना है सिक्सटी यूनिट्स, तो टाइम लगेगा सिक्सटी अपॉन फाइव यानी कि ट्वेल्व आवर्स। क्लियर है? ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है A can build a wall in A hours while B destroys it in B hours. A एक दीवार को एक घंटे में बना सकता है जबकि बी उसे बी घंटे में नष्ट कर सकता है, यानी कि बी यहाँ पे Negative Work कर रहा है। यदि दीवार का पचास प्रतिशत हिस्सा पहले ही पूरा हो चुका है तो बचे हुए काम को वो कितने घंटों में कर देंगे? तो ए एक दिन में, ए दिन में काम कंप्लीट कर रहा है, बी बी दिन में काम डिस्ट्रॉय कर रहा है, तो हमारा ए इंटू बी हमने ले लिया वर्क टोटल, और अगर ए इंटू बी वर्क है तो यहाँ से ए की एफिशिएंसी आ गई बी यूनिट्स, जबकि बी की एफिशिएंसी आ गई ए यूनिट, लेकिन निगेटिव में माइनस ए। क्लियर है? और फिफ्टी परसेंट अगर दीवार पहले ही बन चुकी है, यानी कि रिमेनिंग वर्क कितना है, बचा हुआ काम कितना है, तो रिमेनिंग वर्क हमारा हुआ A into B divided by two. और एफिशिएंसी क्या होगी जब दोनों साथ में काम करेंगे तो ए की एफिशिएंसी बी है, बी की एफिशिएंसी ए है, तो बी माइनस ए एफिशिएंसी से काम होगा। ठीक है, एक चीज़ यहाँ पे मेंशन नहीं है पर मेंशन होनी चाहिए कि बी को ए से बड़ा होना चाहिए तभी हमारा पॉजिटिव वर्क हो पाएगा, इजंट इट सो? जब बी ए से बड़ा होगा तभी पॉजिटिव वर्क पॉसिबल है, तभी दीवार बन पाएगी। और अगर ए बी से बड़ा हुआ, अगर ए बी से बड़ा हुआ उस केस में Negative Work होगा, यानी कि दीवार डिस्ट्रॉय होगी, बन नहीं पाएगी, क्योंकि बी ज़्यादा पावरफुल होगा, बी की एफिशिएंसी ज़्यादा है, बी की एफिशिएंसी ए है, और अगर ए बी से बड़ा है तो फिर बी ज़्यादा ताकतवर होगा। ठीक है, तो हमारे लिए ए को ज़्यादा ताकतवर करना ज़रूरी है, यानी कि बी माइनस ए नेट में हमारी एफिशिएंसी आएगी। ओके, टाइम कितना लगेगा, वर्क है ए बी बाई टू और एफिशिएंसी है बी माइनस ए, तो डिवाइड कर देंगे वर्क अपॉन एफिशिएंसी, यानी कि A B upon two into B minus A, ये हमारा टाइम की वैल्यू हो जाएगी। समझ में आता है? ओके, ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल कह रहा है two workers A and B can construct a wall in ten hours and twenty hours respectively. दो वर्कर्स हैं ए और बी, ए दस घंटे में एक वॉल कंप्लीट कर सकता है, बी बीस घंटे में वॉल कंप्लीट कर सकता है, जबकि सी पाँच घंटे में वॉल को डिस्ट्रॉय कर सकता है, यानी कि सी Negative Work कर रहा है और पाँच घंटे में वॉल को डिस्ट्रॉय कर सकता है। A and B started constructing the wall at eight A M and C joins them after one forty minutes. ठीक है, ए और बी ने सुबह आठ बजे निर्माण शुरू किया और सी एक सौ चालीस मिनट के बाद आया है। एक सौ चालीस मिनट कितना होगा?
वन फोर्टी अपॉन सिक्सटी, यानी कि सेवन बाई थ्री आवर्स, ठीक है। या फिर 140 मिनट अगर हम देखेंगे, 8 बजे से काम शुरू हुआ है तो 2 घंटे 20 मिनट, यानी कि दस बज के बीस मिनट पे सी ने ज्वाइन किया ए और बी को, इजंट इट सो, ठीक है। सबसे पहले तो एलसीएम लेके सबकी एफिशिएंसी निकाल लेते हैं। A B C total work हो गया 20 यूनिट्स, ए की एफिशिएंसी आ गई 2 यूनिट, बी की आ गई 1 यूनिट और सी की आ गई 4 यूनिट माइनस में, यानी कि सी की एफिशिएंसी, ए और बी की टोटल एफिशिएंसी कितनी है, 2 प्लस 1 3, उससे भी ज़्यादा है, सी ज़्यादा ताकतवर है, तो यानी कि दीवार को नष्ट ही होना पड़ेगा, ठीक है। बहरहाल ए और बी दोनों की एफिशिएंसी मिला के कितनी है, 2 प्लस 1 3 यूनिट्स, और टोटल सेवन बाई थ्री आवर्स तक उन्होंने अकेले काम किया है, तो seven by three into three यानी कि 7 यूनिट्स दीवार बन चुकी होगी, इजंट इट सो। कब तक बन चुकी होगी 7 यूनिट्स, दस बज के बीस मिनट तक, ठीक है। इसके बाद में अब सी आ गया है, सी के आने के बाद में अब नेट में कितनी एफिशिएंसी हो जाएगी, ए प्लस बी की 3 है, सी की माइनस फोर है, यानी कि माइनस वन नेट में एफिशिएंसी आ जाएगी, यानी कि अब दीवार खत्म होना शुरू होगी। तो माइनस वन एफिशिएंसी से कितनी देर में खत्म होगी, माइनस वन इंटू सेवन, यानी कि 7 आवर्स में दीवार निपट जाएगी। भाई 7 यूनिट्स हुआ है, सेवन माइनस सेवन जीरो हो जाएगा, काम तमाम हो जाएगा, यानी कि प्लस सेवन करना पड़ेगा हमें। दस बज के बीस मिनट से 7 घंटे बाद दीवार पूरी तरह से खत्म हो जाएगी और आंसर हो जाएगा दस बीस प्लस दो हो गया बारह बज के बीस मिनट प्लस पाँच, यानी कि पाँच बज के बीस मिनट पे शाम को फाइव ट्वेंटी पी एम। ये पी एम ए एम का भी ध्यान रखना है क्योंकि कई बार ऑप्शन में दोनों दिए रहते हैं, पी एम या फिर ए एम दोनों दिए रहते हैं, या फिर हो सकता है ए एम दिया हो और नन ऑफ दीज दे दिया हो, तो कॉशियस रहना है कि पी एम आ रहा है, ए एम आ रहा है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर है? ओके, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला सवाल कह रहा है, बढ़िया सवाल है, two candles A and B of same height can burn completely in 6 hours and 8 hours respectively. क्या है, धीरे धीरे कैंडल जो है मोमबत्ती धीरे धीरे घट रही है, हाइट उसकी कम हो रही है, यानी कि Negative Work हो रहा है यहाँ पे। तो two candles A and B of same height can burn completely in 6 hours and 8 hours respectively. If both start burning at the same time with their respective constant speed, then calculate after how much time the ratio of their height will become three is to four. Video को पॉज करके खुद से जरूर अटेम्प्ट करना है। समान ऊंचाई की दो मोमबत्तियां हैं ए और बी, क्रमशः 6 घंटे और 8 घंटे में पूरी तरह जल सकती हैं। तो ए को जलने में लग रहे हैं 6 घंटे और बी को जलने में लग रहे हैं 8 घंटे, और जल रही हैं यानी कि दोनों ही Negative Work कर रही हैं। यदि दोनों एक ही समय में अपनी अपनी स्थिर गति से जलने लगे तो हमें यह बताना है कितने समय बाद उनकी ऊंचाई का अनुपात थ्री इज टू फोर हो जाएगा। 6 और 8 का हम एलसीएम लेंगे, कितना आ जाएगा 24।
ठीक है, यानी कि ए माइनस फोर एफिशिएंसी से चल रही है जबकि बी माइनस थ्री एफिशिएंसी से चल रही है। और क्योंकि टोटल वर्क यहाँ पे चौबीस है, यानी कि चौबीस यूनिट हाइट है उनकी, हाइट सेम है और हाइट पूरी जीरो हो जाएगी तो खत्म हो जाएगा मामला। हमें जीरो नहीं करना है, हमको सिर्फ ये पता लगाना है कि कब उनकी हाइट का रेशियो थ्री इज टू फोर हो जाएगा। ठीक है, तो शुरुआत में दोनों की हाइट ट्वेंटी फोर रही होगी, ए की भी और बी की भी। ठीक है, अब ए चार की स्पीड से कम होना शुरू होगी, यानी कि माइनस चार की एफिशिएंसी से कम होना शुरू होगी, और बी माइनस तीन की एफिशिएंसी से कम होना शुरू होगी। अगर हम ये मान लें लेट से टी टाइम के बाद में उनका जो अनुपात है तीन अनुपात चार हो जाएगा टी टाइम के बाद। तो ए कितना कम हो चुका होगा, ए की हाइट होगी twenty four minus four T और बी की हाइट होगी twenty four minus three T. क्या ये बात समझ में आती है? यानी कि जो रेशियो है यही रेशियो हमारा हो जाएगा तीन बटे चार। क्या ये क्वेश्चन आप बना पा रहे हो, क्या ये बात समझ पा रहे हो? ठीक है, twenty four minus four T divide by twenty four minus three T, ये आ गया तीन बटे चार। अब बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है तो ये आ जाएगा ninety six minus sixteen T is equal to seventy two minus nine T, यानी कि सोलह टी माइनस नाइन टी आ जाएगा छियानवे माइनस बहत्तर, यानी कि seven T is equal to twenty four, और यहाँ से हमारी टाइम की वैल्यू टी की वैल्यू आ जाएगी twenty four by seven hours. Clear है? ओके, ठीक है, कहीं कोई समस्या? आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है A can build a wall in twelve days and B can destroy it in five days. A एक वॉल को बारह दिनों में बना सकता है जबकि बी पाँच दिनों में डिस्ट्रॉय कर सकता है, यानी कि बी Negative Work कर रहा है। बारह और पाँच कैल्शियम हुआ सिक्सटी, हमने वर्क मान लिया सिक्सटी, तो ए की एफिशिएंसी आ गई प्लस फाइव जबकि बी की आ गई माइनस ट्वेल्व। ए ने काम करना शुरू किया, वॉल को बिल्ड करना शुरू किया, लेकिन बी चार दिन बाद उसको ज्वाइन कर लेता है और ए के साथ दो दिन तक काम करता है। बी चार दिन बाद ज्वाइन करता है और दो दिन तक काम करता है, यानी कि शुरू के चार दिन तो ए ने अकेले काम किया है, फिर दो दिन ऐसे रहे होंगे जबकि ए और बी दोनों ने काम किया है। बी ने तो डिस्ट्रॉय किया है, बेसिकली काम क्या किया है, और जो आखिर के दिन है वहाँ पे फिर ए ने अकेले काम किया होगा। क्या ये बात समझ में आती है? क्या स्ट्रक्चर समझ पा रहे हो? क्वेश्चन ये कह रहा है in how many days from the start will A be able to complete the wall. अब अगर हम ऑब्जर्व करें तो बी सिर्फ और सिर्फ दो ही दिन तो काम कर रहा है, और बी काम क्या कर रहा है, दो दिन डिस्ट्रक्शन कर रहा है। तो जो बी दो दिन में तोड़ेगा वो ए को और बनाना पड़ेगा, एक्स्ट्रा बनाना पड़ेगा, इजंट it so? जितना बी दो दिन में तोड़ने वाला है ए को उतना ही तो एक्स्ट्रा बनाना है। अगर बी कुछ भी नहीं करता तब फिर उस केस में ए हमारा बारह दिन में वॉल को कंप्लीट कर देता, कुछ भी नहीं करना पड़ता उसको एक्स्ट्रा। बट क्योंकि बी डिस्ट्रक्शन कर रहा है, बी ने दो दिन में आके कुछ तोड़ा है जिसकी वजह से कि ए को एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ेगा, और बस हमको वो एक्स्ट्रा वर्क निकालना है, उसी से हमारा आंसर आ जाएगा। क्या ये बात आप समझ पा रहे हो? ठीक है, तो बारह दिन में तो ए अपना काम वैसे ही कर देगा। बी ने दो दिन में कितना तोड़ा होगा, बी की एफिशिएंसी है माइनस ट्वेल्व, तो दो दिनों में तोड़ा होगा टू इंटू ट्वेल्व, और यही एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा ए को कंस्ट्रक्टिव, और ए की एफिशिएंसी है पाँच, तो two into twelve by five इतने दिन लगेंगे ए को, यानी कि आंसर हो जाएगा twelve plus twenty four by five, यानी कि बारह प्लस चार दशमलव आठ, यानी कि sixteen point eight days. Clear है? कहीं कोई समस्या? अगर हम वैसे भी देखते तो साठ यूनिट काम ए को ऐसे ही करना था, फिर बी ने दो दिन में जो Negative Work किया है वो एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, यानी कि प्लस टू इंटू ट्वेल्व और डिवाइड बाई फाइव। ठीक है, बात एक ही है बट ऐसे समझ लोगे तो ज़्यादा बेहतर। क्लियर है? ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल हमसे कह रहा है ए और बी एक वर्क को अकेले तीस दिन और पैंतालीस दिनों में कंप्लीट कर लेते हैं, एक काम को क्रमशः तीस दिनों पैंतालीस दिनों पूरा कर सकते हैं, जबकि सी उसी काम को नब्बे दिनों में नष्ट कर सकता है, खत्म कर सकता है। यानी कि ए थर्टी डेज में कंप्लीट कर लेता, बी फोर्टी फाइव डेज में कंप्लीट कर लेता, और सी क्योंकि Negative Work कर रहा है नाइन्टी डेज में ख़त्म कर देता। तो यहाँ से तीस, पैंतालीस और नब्बे का एलसीएम आ गया नाइन्टी, ए की एफिशिएंसी आ गई तीन, बी की आ गई दो और सी की आ गई माइनस एक। क्वेश्चन ये कह रहा है यदि ए और बी ए से प्रारंभ करके बारी बारी से कार्य करते हैं, जबकि सी रोज काम करेगा, ए और बी कंस्ट्रक्टिव काम कर रहे हैं, एक दिन ए करेगा, एक दिन बी करेगा, एक दिन ए, एक दिन बी एंड सो ऑन, जबकि सी डिस्ट्रक्टिव काम कर रहा है लेकिन कर रोज रहा है। ठीक है, यानी कि पहले दिन अगर हम डे वन पे बात करें तो डे वन पे ए और सी काम करेंगे, फिर डे टू पे बी और सी काम करेंगे, और फिर डे थ्री पे वापस ए और सी काम करेंगे, और ऐसे ही काम होता रहेगा। ठीक है, तो डे वन में कितना काम होगा, ए और सी मिलकर कितना काम करेंगे, ए कर रहा है तीन यूनिट, सी कर रहा है माइनस वन, यानी कि थ्री माइनस वन, तो टू यूनिट काम होगा। और डे टू पे बी और सी काम करेंगे, टू माइनस वन, यानी कि एक यूनिट काम होगा। तो एक तरह से दो दिनों में हमारा कितना काम हुआ, टू डेज में थ्री यूनिट्स वर्क हुआ है, इजंट it so, तीन यूनिट काम हुआ है। एक सेकेंड, दो दिनों में तीन यूनिट काम हुआ है, और टोटल हमें करना है नाइन्टी यूनिट्स वर्क, जो कि है थ्री इंटू थर्टी, यानी कि तीन यूनिट्स मल्टीप्लाइड बाई थर्टी, तब हमारा नाइन्टी यूनिट काम कंप्लीट हो गया। यानी दो दो दिनों की कितनी हमें टोटल साइकिल्स चाहिए होंगी, two into thirty, thirty cycles चाहिए होंगी, यानी कि टोटल नंबर ऑफ डेज हो जाएंगे two into thirty, sixty days. क्या ये बात समझ में आती है?
ठीक है, सिक्सटी डेज हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, A plants twenty trees each day, A प्रतिदिन बीस पेड़ लगाता है, but B removes twenty five percent of them after A finishes the day's work. लेकिन ए के दिन का काम खत्म होने के बाद बी उनमें से पच्चीस प्रतिशत हटा देता है, तो ए कितने दिनों में पहली बार दो सौ पेड़ लगाने में सफल होगा? ऐसे क्वेश्चन में हमें क्या करना है, सबसे पहले तो देखो एफिशिएंसी, ए हमारा बीस पेड़ लगा रहा है रोज, तो एफिशिएंसी तो क्लियरली पता है, ए रोज बीस पेड़ लगा रहा है, बी पच्चीस परसेंट यानी वन बाई फोर कम कर दे रहा है, यानी बी रोज पाँच पेड़ कम कर दे रहा है। तो दिन में ए ने बीस पेड़ लगाए, बी ने फिर पच्चीस परसेंट हटा दिए यानी पाँच हटा दिए दिन का काम खत्म होने के बाद में। ठीक है, यानी नेट में मामला क्या बना, बीस माइनस पाँच, एक दिन में टोटल एक दिन का खत्म होने के बाद जब दूसरा दिन शुरू हो रहा है तो पंद्रह पेड़ लगे रहते हैं, फिफ्टीन ट्रीज एक दिन में हो रहा है। ठीक है, टोटल हमें कितने पेड़ लगाने हैं, दो सौ पेड़। और क्वेश्चन कह रहा है सबसे पहली बार दो सौ ट्रीज लगाने में ए कब सक्सेसफुल होगा, कितने दिन बाद सक्सेसफुल होगा। ठीक है, जब भी ऐसे किसी क्वेश्चन में हमें करना है, अप्रोच हमारी ये होनी चाहिए कि दो सौ ट्रीज के पास हमें पहुंचना है फिफ्टीन ट्रीज से, लेकिन ये ध्यान रखना है कि जो पॉजिटिव वर्क है हमारा, जो कंस्ट्रक्टिव वर्क है, ठीक है, उतने का गैप हमें दो सौ ट्रीज से बना के चलना है। यानी कि एक तरह से हमें ये देखना है कि एक सौ अस्सी ट्रीज कितने दिनों में हो जाएंगे, ठीक है, वन एटी ट्रीज कितने दिनों में हो जाएंगे या इसके आसपास की वैल्यू, अगर हमेशा ज़रूरी नहीं कि बीस का एग्जैक्टली गैप हो। ठीक है, तो पंद्रह ट्रीज से हम वन एट्टी ट्रीज कितने दिनों में हो पाएंगे, अगर एक दिन में हमारे पंद्रह पेड़ लग पा रहे हैं नेट में, एक दिन में अगर पंद्रह पेड़ लग पा रहे हैं तो कितने दिनों में आएंगे एक सौ अस्सी, पंद्रह इंटू बारह इज एक सौ अस्सी, यानी कि ट्वेल्व डेज में एक सौ अस्सी ट्रीज लग जाएंगे। ठीक है, थर्टींथ डे पे क्या होगा, ए बीस पेड़ और लगाएगा और हमारे दो सौ पेड़ कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे इस तरह से क्यों करना है, क्योंकि जब तेरहवें दिन बीस पेड़ लगा देगा ए तो दो सौ पेड़ कंप्लीट हो जाएंगे। हाँ, उस दिन भी रात में बी पेड़ हटाएगा, बट क्वेश्चन हमसे ये नहीं पूछ रहा है। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, पहली बार दो सौ पेड़ लगाने में ए कब सक्सेसफुल होगा। ठीक है, और ऐसे ही अगर कभी स्टेप्स चढ़ने का या किसी और टाइप के क्वेश्चंस आते हैं तो वहाँ पे भी हमें अप्रोच यही रखना है अपना। क्लियर है? ऐसा एक और क्वेश्चन करेंगे ताकि आपको ये अप्रोच अच्छे से क्लियर हो जाए। यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा थर्टीन डेज में ये सक्सेसफुल हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में फिर पेड़ भी हटाएगा, बट सक्सेसफुल तो हो गया ना, उसका टारगेट कंप्लीट हो गया, उसके बाद की बात उसके बाद की है। क्लियर है? ठीक है, अगला क्वेश्चन करते हैं। A and B can put all the bricks in a wall in fifteen and thirty hours respectively. A पंद्रह घंटों में ब्रिक्स लगा देता है दीवार पे, बी तीस घंटों में ब्रिक्स लगा देता है दीवार पे, और सी सारे के सारे ब्रिक्स बीस घंटों में रिमूव कर सकता है, यानी कि सी Negative Work कर रहा है।
अगर वो अल्टरनेटली वर्क करें आवरली बेसिस पे स्टार्टिंग विद ए, यानी कि पहले ए काम करेगा, फिर बी करेगा और फिर सी काम बिगाड़ेगा और फिर ए काम करेगा और ऐसे ही काम चलता रहेगा, तो कितने घंटों में वॉल कंप्लीट हो जाएगी? ठीक है, पंद्रह तीस बीस, एलसीएम आ गया हमारा साठ, ए की एफिशिएंसी चार है, बी की दो है और सी की माइनस तीन है। ठीक है, यानी पहले घंटे में क्या होगा, चार यूनिट काम होगा, दूसरे घंटे में दो यूनिट काम होगा और फिर तीसरे घंटे में माइनस तीन यूनिट काम होगा। ठीक है, यानी कि तीन घंटों में कितना काम हुआ, थ्री आवर्स में, चार प्लस दो माइनस तीन यानी कि थ्री यूनिट्स, तीन घंटों में तीस यूनिट्स काम हुआ है और टोटल हमें साठ यूनिट काम करना है। यहाँ भी क्या है, कितने घंटों में सभी ईंटें लगाई जा सकती हैं ताकि दीवार पूरी हो जाए। तो हमें क्या करना है, जब एक बार दीवार का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाएगा हमें वहाँ पे अपने वर्क को खत्म कर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे पॉजिटिव वर्क हमारा कितना हो रहा है एक साइकिल में, चार प्लस दो छः यूनिट, एक साइकिल में चार प्लस दो छः यूनिट हमारा पॉजिटिव वर्क हो रहा है। ठीक है, तो साठ में से छः यूनिट घटा दो, हम देखते हैं चौवन यूनिट वर्क कितने दिनों में कंप्लीट हो जाएगा। फिफ्टी फोर यूनिट वर्क कितने दिनों में कंप्लीट हो जाएगा, तीन यूनिट हो रहा है तीन दिनों में, थ्री इंटू एटीन, अठारह तिया चौवन, यानी कि अट्ठारह हमें साइकिल्स लगेंगी तीन तीन घंटों की, यानी कि चौवन घंटों में फिफ्टी फोर आवर्स में फिफ्टी फोर यूनिट वर्क कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, फिर क्या होगा, फिफ्टी फिफ्थ आवर में ए काम करेगा और ए चार यूनिट और काम कर देगा, फिर फिफ्टी सिक्स आवर में बी काम करेगा और बी दो यूनिट काम और कर देगा, यानी मिला के हमारा चौवन प्लस छः साठ यूनिट वर्क कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि टास्क कंप्लीट हो गया। तो हमारा आंसर आ जाएगा फिफ्टी सिक्स आवर्स, ऑप्शन सी। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, आंसर हमारा सिक्सटी आवर्स नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि अगर आप डायरेक्टली करोगे तीन घंटे में तीन यूनिट काम हो रहा है, यानी साठ घंटे में साठ यूनिट काम होगा, बट वैसे नहीं काम करना है। एक बार वॉल कंप्लीट हो जाएगी तो वहाँ पे हमारा काम फिनिश हो गया। ठीक है, क्लियर है? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा फिफ्टी सिक्स आवर्स। क्लियर होती है बात ये? ओके, तो आई गेस इतने ही क्वेश्चंस होंगे Negative Work पे, बिल्कुल। तो इतना ही रखते हैं सेशन में। आई गेस आपको सेशन में समझ में आई होंगी चीज़ें, क्वेश्चन सारे के सारे समझ में आए होंगे और सेशन पसंद आया होगा। अगर सेशन आपको पसंद आया है तो सेशन को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर कोई आपकी क्वेरी है, क्वेश्चन है, डाउट है तो आप कमेंट ज़रूर कर सकते हैं। चैनल को अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। कल हम पाइप्स एंड सिस्टर्न का सेशन करेंगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही रखते हैं। पढ़ते रहिए, ख्याल रखिए, बाय बाय, टेक केयर।